नमस्ते डियर फ्रेंड्स, मैं क्रिएटिव renusanjay pandey एक बार फिर से आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन सा और बहुत ही प्यारा और बहुत ही इंटरेस्टिंग सा क्रिएटिविटी वाला आइडिया लेके आई हूँ। I am sure आप लोगों को पसंद ज़रूर आएगा। भाई हमारे फेस्टिवल दीपावली सीज़न, देव दिवाली, तुलसी विवाह सभी बीत चुके हैं और हमने अपने घरों में बहुत धूमधाम से मनाया और दिए भी बहुत ही जलाए और दिए में उन पुराने दियों का अब किया क्या जाए। अगर आप भी इंटरेस्टेड हैं उन दियों से अपने घर को सजाने में तो चलिए हमारे साथ, आपके लिए ये वीडियो बहुत ही यूज़फुल है और बहुत ही इंटरेस्टिंग है और बहुत ही सरल तरीके से मैंने अपने घर को डेकोर किया है इन दियों से और बहुत ही एक्सपेंसिव भी दिख रहा है वो। चलिए हमारे साथ बने रहिए और हमारे वीडियो को पूरा पूरा वॉच करिए। बीच में हम उन हाउसवाइफ के लिए भी बहुत ही इंटरेस्टिंग सा आइडिया लेके आए हैं पुराने दियों का, जो कि ध्यान से देखिएगा ताकि शायद आपके भी ये यूज़ में हो। चलिए फिर हम स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को। समय को बिल्कुल भी नहीं बर्बाद करते हैं और शुरू करते हैं।
हाँ जी दोस्तों, अगर आपके भी घर में इस तरह के पुराने दिए रखे हैं तो, तो आपके लिए वीडियो बहुत ही यूज़फुल है। चलिए फिर हम शुरू करते हैं अपने पुराने दियों का उपयोग। इस तरह से हम बत्ती निकाल लेंगे सभी की और उसके बाद इस तरह से हम तोड़ लेंगे। आप भी सोच रहे होंगे क्या टुकड़े टुकड़े हो रहे हैं इन दियों के। चलिए फिर आपके पास इस तरह के अगर रोल रखे हुए हैं तो आप सबसे पहले निकाल लीजिए जल्दी से और इसे इस तरह से हम इसमें अटैच करेंगे। मैंने फेविकॉल का यूज किया है, आप चाहें तो फेविक्विक या ग्लू गन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब आई बारी हमारे इन दियों के टुकड़ों की। दियों के टुकड़ों को इस तरह से मैंने इस तरह से इस ढक्कन में लगा दिया है। ये ढक्कन ज़्यादातर आप लोगों को जो आप खाना ले आते हैं उन सब डिब्बों में मिल जाएंगे। अगर आपको इस तरह के ढक्कन नहीं मिल रहे हैं तो आप कार्डबोर्ड काट कर भी चिपका सकते हैं। इस तरह से मैंने फेविकॉल थोड़ा सा लगाकर और उसके ऊपर थोड़े थोड़े से इस तरह से मैंने बालू गिरा दिए हैं। तो इसे ही मेरा जो लुक है ना बहुत ही एक्सपेंसिव वाला आएगा और बहुत ही इंटरेस्टिंग लगेगा हमारा ये डाई। देखिए कितना ही इंटरेस्टिंग सा बन रहा है, है ना, बहुत ही इंटरेस्टिंग सा Home Decor आइडिया है ये, बहुत ही एक्सपेंसिव लगने वाला है। और चलिए फिर देखिए हम क्या करते हैं। इस तरह से हम दियों को अपने ढक लेंगे और ये हमारे पास था स्प्रे गोल्डन कलर का, आप गोल्डन कलर भी कर सकते हैं। मेरे पास टाइम बिल्कुल भी नहीं था और मुझे आप लोगों के साथ वीडियो शेयर करना था, सो मैंने इस तरह से जल्दी जल्दी से इसे स्प्रे कर दिया और ये हमारा गोल्डन कलर हो गया और हमारा ये दिया भी यूज़ हो गया और हमारा ये प्यारा सा गोल्डन कलर का ये वॉल डेकोर देखिए बिल्कुल बहुत ही एक्सपेंसिव लग रहा है। मेरे वॉल में तो चार चाँद लगा दिए इसने, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। देखिए आप लोग बताइएगा ज़रूर कैसा लग रहा है हमारा ये होम डेकोर आइडिया। हमारा ये पहला आइडिया आपको पसंद आया होगा I am sure. चलिए दूसरे आइडिया की तरफ चलते हैं। ये रहा उस ढक्कन का डिब्बा और इस तरह से मैंने फेविकॉल लगाकर पेस्ट करना चाहा और इसमें बड़ा ही टाइम लग रहा था फेविकॉल से सूखने में, तो मैंने ग्लूगन से जल्दी जल्दी पेस्ट कर लिया और मैंने इस पर ब्लैक स्प्रे किया। ब्लैक स्प्रे करने के बाद ये एवं ही बहुत ही खूबसूरत लगने लगा, लेकिन थोड़ा थोड़ा सा मैंने जब इसमें ऊपर से गोल्डन कलर का शेड दिया ना, तो ये बहुत ही ब्यूटीफुल सा और बहुत ही एक्सपेंसिव प्लांटर लगने लगा। ये बिल्कुल मार्केट वाला और बहुत ही खूबसूरत सा लगने लगा। आपको कैसा लग रहा है ये बनाते हुए ही मुझे बहुत ही पसंद आ रहा था और मुझे लग रहा था बहुत जल्दी ये तैयार हो जाए और मैं देखूं कैसा लगता है। ये देखिए हमारा ये दिया का ये दूसरा आइडिया बहुत ही अच्छा सा और बहुत ही सस्ता सा ये तैयार हो गया है और ये महंगा वाला प्लांटर आप बहुत ही सस्ते में बना सकते हैं। वही पुराने दिए हैं आपके, देखिए कितना ही खूबसूरत लग रहा है। अब चलते हैं हम अपने तीसरे आइडिया की तरफ। तीसरे आइडिया के लिए मैंने इस तरह से कार्डबोर्ड का यूज़ किया है। वैसे ये तो है हमारा केक प्लेट और मैंने इस तरह से दियों को चिपका दिए हैं और ये मेरे पास एक डंडी थी जिसे मैंने नीचे चिपका दिए हैं। मैंने एमसील का यूज़ किया है, फैब्रिक का भी यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से मैंने दो आँखें और एक नाक बना लिए हैं और ये कुछ पत्तियां इन इस डंडी में मैं थोड़ा सा लगा दूंगी जिससे ये बिल्कुल पौधे वाला लुक आएगा। और ये देखिए हमारा ये वॉल डेकोर तीसरा वाला भी तैयार हो जा रहा है। तीसरा डाई हमारा बहुत ही प्यारा, ये भी क्यूट सा तैयार होता है और ये मैं अपने बेडरूम में लगाऊंगी जो कि बहुत ही खूबसूरत लगने वाला है। इस तरह से मैंने स्काई ब्लू कलर का इस प्लेट को कलर कर दिया है और इसके ऊपर पहले मैंने पूरे वाइट कलर से कोटिंग की है ताकि इस पर जो कलर डालें वो बहुत ही प्यारा उभर कर आए। और उसके बाद मैंने नीचे वाले में प्लेट में स्काई ब्लू कलर किया है, फिर पिंक कलर का यूज़ किया है और ये पिंक कलर से मैंने जो हमारा पहला आउल है उसे पिंक कलर से किया है और थोड़ा सा साइड साइड से मैंने रेड कलर का यूज़ किया है जिससे इसके पंख अलग ही दिखें। और उसके बाद मैंने पर्पल कलर का यूज़ किया है। पर्पल कलर का यूज़ करने के बाद थोड़ा सा डार्क ब्लू में यूज़ कर दिया तो ये दोनों थोड़ा सा अलग दिखने लगे। और उसके बाद हम इसके टूट को येलो कलर से कलर करेंगे। और ये देखिए हमारा ये ब्राउन कलर से मैंने इसकी डंडी को कर दिया है और ये देखिए हमने इसकी पत्तियों को ग्रीन कलर से कर दिया है। है ना, बहुत ही प्यारा लग रहा है। आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट थी, अगर आप चैनल में पहली बार आए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक और कमेंट करना मत भूलिएगा, क्योंकि बहुत ही मेहनत करते हैं हम। और ये वाला डाई करने में तो हमने बहुत ही मेहनत की है, कम टाइम में और मेहनत ज़्यादा की है। देखिए ये कितना ही प्यारा सा लग रहा है, लेकिन थोड़ा सा ऊपर नीचे खाली खाली सा लग रहा था, तो इस तरह से मैंने कुछ टॉपिक्स लिख दिए हैं। और ये देखिए हमारा प्यारा सा डाई तैयार हो गया है। हाँ जी, तो हमारा ये हाउस वाल वाला आइडिया जो था वो ये है कि हमारे जो बचे हुए दिए के टुकड़े हैं उसे हम विम बार या बर्तन धुलने के साबुन में डाल लेंगे और इस तरह से डालने के बाद जब हम बर्तन धुलेंगे ना तो कढ़ाई, तवा और बाकी सारे बर्तन बिल्कुल चमाचम चमकेंगे।
हाँ जी दोस्तों, कैसा लगा हमारा ये आइडिया? है ना बिल्कुल नया और बिल्कुल अलग तरीके का, और इससे हमारे प्लांटर से लेके हमारे रूम तक डेकोर हो सकते हैं। ये इंटरेस्टिंग आइडिया बहुत ही, और ये हमारे एक रूम को बिल्कुल एक्सपेंसिव सा और बहुत ज़रा सा हटके दिखाता है और बहुत ही अट्रैक्टिव लगता है। आप एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा और पसंद आया हो वीडियो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें, कमेंट करें, ताकि हमें पता चल सके कि आप हमारे वीडियोस को बहुत ही मन से देखते हैं और उन तक भी पहुंचा दीजिएगा जिन्हें इस वीडियो की ज़रूरत हो, और शेयर कर दीजिएगा और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो आप तक हमेशा समय पर पहुंचते रहें। चैनल में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलेंगे फिर हम अपने अगले वीडियो में। बाय बाय, नमस्कार।